लोगों ने अपना जीवन खोया है यह बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से भी परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्थ के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ है सरकार के लिए यह घटना अत्यंत गंवीर है हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए है और जो भी दोशी पाये गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बख्सा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्नों ने जिस त्वरा से इस परित्थिति में अपने पाद जो भी समसादन थे लोगों की मदद करने का प्रयास किया बेहा के नागरिकों का भी रुदय से अभिरंदन करता हूं क्योंकि उन्हानी संकट की घड़ी में चाए ब्लड डोनेशन का काम हो चाए रिश्क्यों अपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन पड़ता था बनने करने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की है मैं इस शेत्र के नागरी कोंगा भी आधर पुर्वक नमन करता हूं कि उनके सहयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेल्वे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वेबस्ता है रिस्क्यों आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जन्द से जन्द ट्रैक रिस्टोर हो जातायात का काम तीजगती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभी चारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दूप्टी घड़ी में मैं हाँ स्थान पर जाकर के सारी चीज़ों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरीग से उनसे में ले बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सक्ति दे कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले मुझे पूरा विश्वास है कि हम इन गटनाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी वेवस्थाओं को भी और जितना नागरीकों के रक्षा को प्रात्मिक्ता देते भी आगे बढ़ाएंगे दुख की घड़ी है अम सब प्रार्षना करे इन परिजनों के लिए